Grocery app. कैसे हैं दोस्तों आप लोग? दोस्तों आज इस वीडियो में बात करूंगा कि अगर एक grocery एप्लीकेशन play store पे अगर आप नहीं डालते हैं तो उसके क्या नुकसान हैं, क्या फ़ायदे हैं, या अगर आप एक grocery एप्लीकेशन को play store पे नहीं डालते हैं तो क्या आप उससे अर्निंग कर पाएंगे। अच्छा, होता ऐसा है कि मेरे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं जो कि इस टाइम grocery एप्लीकेशन बनवा के मार्केट में रन कर रहे हैं, बट उनको ऐसा कहीं ना कहीं फील हो रहा है कि मेरा एप्लीकेशन play store पे होना ज़रूरी है क्या, या नहीं, अगर हम डालते हैं तो क्या इशू आएगा। दोस्तों play store पे अगर आप अपना अगर आपने grocery एप्लीकेशन बनवा लिया है, अगर आप play store पे नहीं भी डालते हैं ना तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, ठीक है। आप इजीली अपने एरिया में अगर आप प्रमोट कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको प्रमोट करके उनको डायरेक्टली एप्लीकेशन ही प्रोवाइड करना है। लेकिन play store पे डालने का एक फ़ायदा क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। play store पे डालने का फ़ायदा ये होता है कि लोगों को ट्रस्ट, ना ट्रस्ट, विश्वास है लोगों को play store के ऊपर कि वहाँ से जो हम एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे वो हमारे लिए बिल्कुल सेफ होगा, ठीक है। क्योंकि आपको भी पता है Vidmate, Snaptube, Dream Eleven, M P L, इन सब एप्लीकेशन को जब आप इंस्टॉल करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको नोटिफिकेशन शो होता है कि ये एप्लीकेशन से कहीं ना कहीं आपको खतरा है। ये play store की तरफ से बाय डिफॉल्ट नोटिफिकेशन आ जाता है, मतलब पॉपअप आता है ऐसे सामने, ठीक है। तो ये जो प्रॉब्लम है वो आपके एप्लीकेशन के साथ कहीं ना कहीं होगा, ठीक है। हालांकि डिबग एपीके भी, डिबग एपीके जो मिलता है स्टार्टिंग में, उस पर भी आप काम चला सकते हैं, उसमें इशू नहीं आता। जो रिलीज एपीके होता है उसमें ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है। तो अगर आप अपने grocery एप्लीकेशन को play store पे नहीं भी रखते तो भी आप बिजनेस कर सकते हैं। देखिए play store पे ना डालने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये होता है कि आपको कंसोल अकाउंट, आपको कंसोल अकाउंट का जो पैसा होता है वो ट्वेंटी फाइव डॉलर वो आप बचाते हैं, या फिर अगर आप नहीं बचा रहे हैं तो उसको खरीदने के लिए जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, कार्ड्स का problem, debit card, credit card, वही मेन प्रॉब्लम होता है, ठीक है। तो वो प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ता है, तो उसकी वजह से आप लोग कंसोल अकाउंट बाय ही नहीं करते हो और ना अपने एप्लीकेशन को play store पे डालते हो। उस प्रॉब्लम से बचने के लिए आप डायरेक्टली ऑफलाइन मार्केटिंग स्टार्ट कर देते हो और आपके एरिया में जो भी, जहाँ पे भी आप प्रमोट करना चाहते हैं उस एरिया में प्रमोट करके लोगों के सामने अपने एप्लीकेशन को सर्व करते हो। बट बहुत सारे लोग उसको डिलीट भी कर देते हैं, अनइंस्टॉल कर देते हैं क्योंकि वो play store पे नहीं है। तो समटाइम play store की तरफ से बाय डिफॉल्ट एक नोटिफिकेशन आता है कि ये एप्लीकेशन आपके डिवाइस के लिए हार्मफुल है, क्योंकि वो play store पर नहीं रहता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना, दो हज़ार बचाने के चलते आप अपने कस्टमर्स को मत हटाइए अपने एप्लीकेशन से, लाइव कीजिए। हालांकि नुकसान तो कुछ भी नहीं है, अगर नहीं भी डालते तो नुकसान तो कुछ नहीं है, स्टार्टिंग में अर्निंग करने के बाद भी आप डाल सकते हैं। बट मेरा पर्सनल सजेशन है आपको ये कि स्टार्टिंग में अगर आप play store पे डालेंगे तो उससे लोगों का ट्रस्ट बना रहेगा, और जो जहाँ पे आप प्रमोट करेंगे, क्योंकि उसका आप मार्केटिंग कर रहे हैं play store पे डायरेक्टली, तो वहाँ पे एक तो S E O, S E O में तो नहीं आएगा जहाँ तक मैं समझता हूँ, इतना जल्दी उसको करवाना पड़ेगा आपको, लेकिन प्रमोशन के लिए बेस्ट रहता है। आप गूगल एडवर्ड, फेसबुक बूस्टिंग से प्रमोट कराएंगे तो कहीं ना कहीं तो आपका एप्लीकेशन दिखना चाहिए ना, तभी तो डाउनलोड होगा वो। तो play store पर डालिए, ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है। और रही बात, अभी आपका एक क्वेश्चन और था कि अगर हम play store पर नहीं डालते हैं तो क्या गेटवे सिस्टम वर्क करेगा? यस, बिल्कुल वर्क करता है वो, उसमें कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। ओ टी पी फंक्शन भी वर्क करता है, आ, क्योंकि आप सभी को पता है। आ, लेकिन हाँ, एक चीज़ और मैं आपके, आपके लिए बता दूं कि अगर आप अपने एप्लीकेशन को play store पे डालते हो, जब आपको, आप किसी भी डेवलपर जब आप ऐप बनवाते हो ना, तो वो उस टाइम आपको डिबग ए पी के देता है, ताकि हर चीज़ उसमें वर्क करे, O T P, Google login हो तो वो सब वर्क करे, इसलिए वो गूगल मतलब आपके चेक करने के लिए वो डिबग ए पी के देता है।
तो उससे जब आप play store पे डालेंगे तो पब्लिश नहीं होगा। तो आप उसे रिलीज एपीके जब लेंगे, रिलीज एपीके को जब आप play store पे डालेंगे तो वो पब्लिश हो जाएगा, वर्क प्रॉपर करेगा, लेकिन ओटीपी और गूगल लॉगिन वर्क नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि एक शा वन सर्टिफिकेट होता है, एस एच ए वन सर्टिफिकेट होता है, वो प्ले कंसोल से हमें अपने फायरबेस में डालना होता है, तब जाके ओटीपी फंक्शन और जो दूसरे लॉगिन फंक्शन हैं वो वर्क करते हैं। तो ये फिर जो ये इशू है, मेरे काफ़ी क्लाइंट को, मतलब मेरे जो कस्टमर्स हैं उनको समझ नहीं आ रहा था कि क्यों स्टार्टिंग में तो वर्क कर रहा था, बाद में जब हमने play store पर डाला तो पब्लिश होने के बाद वर्क नहीं कर रहा। तो ये ऐसा करना पड़ता है। और एक चीज़ और एक गलती आप मत कर देना कि आप शा वन सर्टिफिकेट सोच लो कि कैसे लगाते हैं, आप लोग यूट्यूब पे वीडियो सर्च करो और कैसे लगाते हैं, आपने बस यदि वीडियो देख लिया और अपने play store से शा वन सर्टिफिकेट को डाउनलोड मतलब कॉपी किया और अपने फायरबेस में जाके कहीं भी पेस्ट कर दिया, ऐसा नहीं होता है उससे, क्योंकि मेरे क्लाइंट ने किया था एक और उसके बाद से मुझे उनका एप्लीकेशन मुझे दोबारा बना के देना पड़ा। तो ऐसा आप लोग मत कीजिएगा, ठीक है। कभी भी जब आप ऐसे कुछ प्रॉब्लम आता है तो पहले आप डेवलपर से कॉन्टैक्ट कीजिए जिससे भी आपने ऐप बनवाया है, और उनको बोलिए कि ये प्रॉब्लम आपको आ रहा है, ठीक है। आप मुझे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको किसी भी तरह का ग्रोसरी एप्लीकेशन बनवाना हो, उससे कोई भी नॉलेज लेनी हो, मल्टी वेंडर, सिंगल वेंडर, किसी भी कैटेगरी का आपको बनवाना हो, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। नीचे मेरा जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, seven zero two zero four two five three four eight. Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।